अगर घर की माश्य हालात कमजोर होने की वज़ा से SSLC के बाद किसी स्टुडेंट की पढ़ाई में रुकावाट आ रही है तो परेशान होने की जरुवत नहीं है गुलबरकाई शहर में मौझू देकेन एजुकेशन सुसाइडी के एंडर चल रहा है आईशा प्यू कॉलेज में गरीब स्टुडेंट के लिए बिल्कुल फ्री अड्मिशन किया जा रहा है डेकेन एजुकेशन सुसाइडी के चेर्मेन जनाब खुर्शित खान और अली खान हमेशा से अपने कॉलेज में गरीब और जरुतमन स्टुडेंट को फ्री तालिम देने का काम किया है जिसे गरीब गर के बच्चों का फ्यूचर ब्राइड हो सके और इसके अलावा कोई स्टुडेंट अगर 80% से ज़्यादा मार्क्स लेकर आये हैं तो उनके लिए भी फ्री अड्मिशन रखा गया है यानि 80% से ज़्यादा मार्क्स लाने वाले स्टुडेंट और गरीब घर के स्टुडेंट को यहां बिल्कुल फ्री अड्मिशन कराया जाएगा डेकेन एजुकेशन सुसाइटी के अंडर चल रहा आईशा प्यू कॉलेज शहर में कॉलेटी एजुकेशन के लिए जाना जाता है और खुर्शित खान आवाब में खिद्मात की गर से गरीब बच्चों को यहां फ्री तालिम दे रहे हैं एक तरफ आजकल एजुकेशन को कुछ लोग बिजनेस बना कर रखे हैं और दूसरी तरफ डेकेन एजुकेशन सुसाइटी के जरीए गरीब स्टुडेंट को फ्री तालिम दी जा रही है आईशे प्यू कॉलेज के प्रिंसिपल ने तमाम डीटेल बताते वे कहा काफी कम फीज में इस कॉलेज के जरीए बहतर एजुकेशन दिया जा रहा है जिसमें आपके लिए बस फैसलिटी के अलावा कॉलेज केंपस में दीगर कई सहुलाद दी जा रही है आईशे प्यू कॉलेज में फ्री अड्मिशन की खबर सुन शोशल अक्टिविस्ट अजगर उसेन ने कहा इसे कई कॉलेज जहां डोनेशन के नाम पर पचास हजार से दो लाग रुपया मांगा जा रहा है जिसे गरीब बच्चे तालिम से महरुम हो रहे हैं और आईशा प्यू कॉलेज में घरीब बच्चों के लिए फिरी तालिम देने के लिए अजगर उसे ने डेकेन एजूकेशन सुसाइड़ी के चेर्मेन खुर्शित खान और अली खान का शुक्रिया आदा कर तमाम शहर के बच्चों को इस कॉलेज में अडिमिशन लेने की और आपको बता दें प्यू सी के बाद यहां मेडिकल कोर्सेज डी फार्मा बी फार्मा नर्सिंग के अलावा बीएड डीएड यानि अलकेजी से लेकर पीजी तक कई कोर्सेज रेकेन एजूकेशन सुसाइड़ी में अवेलेबल हैं जिसको सीख कर कोई भी स्टुडेंट अपनी लाइफ में कामियाफ हो सकता है और जनाब खुर्शित खान और अली खान की निगरानी में लड़कियों को पूरी सेफटी के साथ इस्लामिक माहल में यहां तालीम दी जा रही हैं अगर आप भी इस कॉलेज में अड्मिशन लेना चाहते हैं तो आप गुलबरगा श ASSALAM ALEKUM! I am Sumeyah Beginom,iałgain Principal of Aisha Pew College. Kurshit Khan Sir and Ali Khan Sir are the Chairmen of Dhakkan Pew College and Aisha Pugh College. In our college, well qualified staff and lecturers and we are taking regular and serious classes. Bus facilities is also available. Our student got 80% in PUC examination and in our campus, every facilities are available. So, if any student got 80% in SSLC examination, it takes free admission. अगर SSLC examination में कोई बच्चे 80% से ज्यादा score कर चुके हैं, तो हम उनको यहाँ पर free admission भी provide करते हैं. जो माली हाला जिनकी ठीक नहीं है, जो effort नहीं कर सकते fees को, SS students को हम लोग यहाँ पर free admission भी देते हैं, क्यूंकि हम चाहते हैं कि student का future खराब ना हो, वो लोग अच्छी से अच्छी education हासिल करें. हमारी society में और बहुत सारे courses भी available है, यहाँ से PUC first year and second year करने के आद, आप लोग आगे के courses भी यहीं join कर सकते हैं. तो fees के वगएरा यहाँ पर कोई और हमारे college का address है, मालगति क्रॉस इतियात colony स्क्रीन पर यहाँ पर नंबर दिये गए हैं, अब आपको कुछ भी अगर जानना है, डीटेल्स में तो आप college कर सकते हैं, स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं, एडमिशन के रिलेटर्ड असलाम अलेक्म रह्मत अल्लाय वरकातों, आज डक्कन education के चेर्मेन खुर्शित खान साब फिर से एक बार सुनेरा मौका अपला हैं, आईशा प्यो कॉलेज में, यहाँ पर एसल सिल के जो पर्स्ट येर, सेकेंड येर के बच्चों को, यहाँ पर फ्री अडमिशन डक्कन education society के तरफ से और आईशा प्यो कॉलेज में फ्री अडमिशन रखा गया है, तो मैं तमाम student से जो बच्चे पढ़ना चाते हैं, लेकिन थोड़े हाला खराब होने के वज़े से वो बच्चे नहीं पढ़ पाते हैं, तो यहाँ पर आईशा प्यो कॉलेज ने बिल्कुल यहाँ पर बच्चों के लिए अडमिशन फ्री रखा गया है, क्योंकि यह हर साल खुर्शित खान साब और अली खान साब यह बच्चों को यहाँ पर उनके गैरेंटी के साथ यहाँ पर बच्चों की पिछले चार-पांस साल से हम यह काम करते आते हैं, मैं यहाँ पर अली खान साब को और पुर्शित खान साब को ठाइम फूल करता हूँ, क्योंकि उन्होंने इतना अच्छा इनिसियेट लिया है, क्योंकि बच्चों के फीचर के बारे में उन्होंने सोचा है, आईशा प्य